नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। और उस वक्त की बड़ी खबर आ रही है महाराष्ट्र से। एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी से मिलकर कर सकते हैं फ्लोर टेस्ट की मांग। जी हां, ये जिस तरीके से खबर महाराष्ट्र से लगातार आ रही है और सबकी नजर आखिरकार इसी पर टिकी हुई है कि जिस तरीके से एक तरफ एकनाथ शिंदे कर रहे हैं बड़ा ऐलान कि उनके पास है पचास से ज्यादा विधायकों का समर्थन, तो वहीं दूसरी तरफ फ्लोर टेस्ट को लेकर महाविकास अघाड़ी सरकार भी कर रही है बड़ी बातें कि अगर फ्लोर टेस्ट हुआ तो हम विश्वास मत में साबित करेंगे और बहुमत साबित करेंगे। तो इसीलिए लगातार फ्लोर टेस्ट को लेकर हो रही है महाराष्ट्र के सियासी गलियारों में चर्चा। तो वहीं दूसरी तरफ ये खबर आना कि एकनाथ शिंदे कर सकते हैं फ्लोर टेस्ट की मांग, ये बड़ी खबर है। जी हां, जहां एक तरफ फ्लोर टेस्ट की मांग कर, कर सकते हैं एकनाथ शिंदे, तो वहीं दूसरी तरफ BJP की तरफ से बड़ा दावा किया गया है कि उनके पास है एक सौ सत्तर विधायकों का समर्थन। यानी कि जिस तरीके से चीजें अब निकलकर सामने आ रही हैं तो महाराष्ट्र में बन सकती है bharatiya janata party और एकनाथ शिंदे के गुट की सरकार। अब ये लगातार सवाल जो है वो हर किसी के जुबान पर चढ़ा हुआ है। जिस तरीके की चीजें अब हम महाराष्ट्र की राजनीति में एक तरफ उथल-पुथल है तो वहीं दूसरी तरफ bharatiya janata party की लगातार हो रही है बैठकें, तो वहीं दूसरी तरफ एकनाथ शिंदे ने भी एमवीए सरकार से कर दी है बगावत और कह दिया है कि उनके साथ है ये पचास से ज्यादा विधायकों का समर्थन और वहीं अड़तीस जो विधायक हैं शिवसेना के, उन्होंने एमवीए से वापस ले लिया है अपना समर्थन, जो कि बात आज हमें देखने के लिए मिली supreme court में सुनवाई के दौरान जो याचिका लगाई गई थी एकनाथ शिंदे की तरफ से अपने उन सोलह विधायकों को लेकर जिनको लेकर जिनके ऊपर डिप्टी स्पीकर ने किया था अयोग्यता का, जिस तरीके से उनकी जो सदस्यता है उनको अयोग्य ठहराने के लिए प्रस्ताव पेश किया गया था, नोटिस पेश नोटिस दिया गया था डिप्टी स्पीकर की तरफ से, और उसको लेकर भी बड़ी कार्रवाई यानी कि आज जो सुनवाई हुई है पर सुनवाई के दौरान जिस तरीके की बातें supreme court की तरफ से कही गई हैं तो ये बड़ा झटका है महाविकास अघाड़ी सरकार के लिए। और वहीं दूसरी तरफ एकनाथ शिंदे से जुड़ी खबरें जो लगातार आ रही हैं कि एकनाथ शिंदे राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी से मिलकर फ्लोर टेस्ट की मांग कर सकते हैं। जी हां, अभी तक फ्लोर टेस्ट को लेकर लगातार अटकलें जो लगाई जा रही थी उन पर कहीं ना कहीं अंकुश लगा हुआ था, क्योंकि राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी की तबीयत खराब थी, उन्हें कोविड हो चुका था, पर अब वो स्वस्थ होकर अच्छे तरीके से वो अपने घर आ चुके हैं। और इसीलिए अब ये लगातार जो खबरें उठ रही हैं और जो लगातार अब जो खबरें आ रही हैं कि एकनाथ शिंदे अब राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी से मिलकर फ्लोर टेस्ट की मांग कर सकते हैं, तो एक दो दिन में हमें ये चीजें देखने के लिए मिलेंगी कि अगर फ्लोर टेस्ट महाराष्ट्र में होता है तो आखिरकार किसकी सरकार बनने वाली है महाराष्ट्र में। क्योंकि बात अगर BJP की करें, जो BJP दो हज़ार उन्नीस में एक सौ 16 विधायक जीत कर लेकर आई थी, 106 खुद BJP के और बाकी के विधायकों ने यानी 10 विधायकों ने bharatiya janata party को दिया था समर्थन, जिसमें तीन अभी जुड़े हैं और पहले 113 थे और अब हो चुके हैं 116। के बावजूद BJP का दावा है कि उनके पास है 170 विधायकों का समर्थन। तो वहीं दूसरी तरफ एमवीए सरकार के मंत्री भी कर रहे हैं लगातार यही बात कि अगर फ्लोर टेस्ट होता है तो एमवीए सरकार फिर एक बार महाराष्ट्र में बनेगी और सरकार कहीं नहीं जाने वाली है, विश्वास मत में बहुमत साबित करेगी एमवीए सरकार। तो अब सभी की नजरें टिकी हुई हैं कि आखिरकार किसके पास है बहुमत और कौन बोल रहा है अपनी सियासत बचाने के लिए झूठ। आखिरकार ये तो साबित हो जाएगा जिस दिन महाराष्ट्र में फ्लोर टेस्ट की बात सामने आएगी। खैर, आपको इस बीच ये भी बता दें कि जहां एक तरफ एकनाथ शिंदे की तरफ से ये बातें की जा रही हैं, जिस तरीके के सूत्रों के हवालों से खबर आ रही है कि एकनाथ शिंदे बात कर सकते हैं राज्यपाल से फ्लोर टेस्ट को लेकर, तो वहीं आज जो एक याचिका यानी कि जो याचिका एकनाथ शिंदे के द्वारा डाली गई थी और जब उस पर सुनवाई हुई तो उस समय पर एमवीए के सरकार के जो वकील थे वो नहीं चाहते थे कि इन दिनों में यानी कि जितने दिनों के लिए फैसला सुनाया गया है supreme court की तरफ से, स्टे लगाया गया है डिप्टी स्पीकर की उस नोटिस पर, तो उतने दिनों के बीच में फ्लोर टेस्ट भी नहीं होना चाहिए। तो इन्हीं चीजों को लेकर आज जो खबरें निकलकर सामने आ रही हैं, तथ्य जो निकलकर सामने आ रहे हैं कि एक तरफ जो एमवीए सरकार लगातार एमवीए फ्लोर टेस्ट से डरी हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि आज एमवीए सरकार अल्पमत में है और उनके पास संख्या बल नहीं है विधायकों का, क्योंकि जिस तरीके से खबरें सामने आ रही हैं कि पहले यानी कि जब बगावती सुर दिखाना शुरू किए विधायकों ने एमवीए सरकार को, शुरुआत शिवसेना से जरूर हुई थी, पर जिस तरीके से पहले तेरह फिर तेईस और फिर बत्तीस और अब ये आंकड़ा पचास से ऊपर पहुंच चुका है और ये दर्शाता है कि किस क्या हाल होने वाले हैं अब एमवीए सरकार के महाराष्ट्र में। और इसीलिए अब जनता का भी यही कहना है कि कुछ ही दिनों की सरकार है महाराष्ट्र में एमवीए सरकार, अब जल्द बनेगी bharatiya janata party और एकनाथ शिंदे की सरकार। जी हां, जहां एक तरफ BJP के बड़े दावे, दूसरी तरफ फ्लोर टेस्ट की बात एकनाथ शिंदे की तरफ से की जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ उन तमाम चीजों को लेकर भी जनता कर रही है बात, यानी कि वो मीटिंग जो अभी हुई थी Devendra Fadnavis और एकनाथ शिंदे के बीच में। जी हां, जिस तरीके से ये गुप्त मीटिंग हुई और जो चीजें निकलकर जनता के सामने आई, ये कहीं ना कहीं दर्शा रही हैं कि आखिरकार जो BJP की मीटिंग महाराष्ट्र में लगातार हर दूसरे दिन हाई लेवल पर चल रही है। गृह मंत्री अमित शाह से लेकर फडणवीस कई बार मीटिंग कर चुके हैं और वो दिल्ली के भी चक्कर लगा चुके हैं कई बार, और वहीं एकनाथ शिंदे का राज ठाकरे से लेकर तमाम बड़े मंत्रियों से बात करना, तो ये चीजें दर्शा रही है कि आखिरकार महाराष्ट्र में चल क्या रहा है।
और आखिरकार क्या होने वाला है आने वाले समय में। इसी के साथ अगर हम एमवीए सरकार के मंत्रियों की भी बात करें तो आपको बता दें कि फ्लोर टेस्ट को लेकर संजय राउत से लेकर शरद पवार भी इस बात को दोहरा चुके हैं। उन्होंने कहा है कि अगर फ्लोर टेस्ट महाराष्ट्र में होता है तो एमवीए सरकार जीतेगी। एक बार वो विधायक आ जाए महाराष्ट्र और हम अगर वो सामने बैठकर बोलते हैं तो हम फ्लोर टेस्ट कराने के लिए तैयार हैं। और इन इसी तरीके के बयान दिए गए हैं आज महाराष्ट्र के, यानी कि एमवीए सरकार के पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे की तरफ से, और उन्होंने भी इन चीजों का जिक्र किया है। आदित्य ठाकरे ने बागियों को लेकर एक तरफ निशाना साधा है और उन्होंने कहा है कि एमवीए सरकार के भविष्य पर भी प्रतिक्रिया दी है। बागियों को लेकर आदित्य ठाकरे ने कहा कि जो लोग यहां से भाग गए हैं, खुद को बागी बता रहे हैं, अगर उन्हें बगावत करनी ही थी तो यही करनी चाहिए थी। तो जिस तरीके की बातें आज आदित्य ठाकरे की तरफ से की गई हैं और उन्होंने कहा है कि अगर बगावत करनी ही थी तो वहां नहीं जाना था, यहीं रहकर बगावत करनी है, यानी कि हर तरीके से एमवीए की सरकार के जो मंत्री हैं उनकी तरफ से हर विधायकों को वापस लाने की बात की जा रही है। अभी भी जब विधायकों की तरफ से अपने समर्थन को वापस ले लिया गया है, पर उसके बावजूद भी कहा जा रहा है कि विधायकों को वापस आ जाना चाहिए। और इसी बात को कहा गया था महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री uddhav thackeray की तरफ से, और उन्होंने कहा था कि मैं इस्तीफा देने के लिए तैयार हूं अगर कोई भी बागी विधायक आकर मुझसे कहता है। यानी कि तमाम जो बातें की जा रही हैं, बयानबाजी की जा रही है, वो सारे बयान एक जैसे ही प्रतीत होते हैं, चाहे फिर वो संजय राउत के द्वारा दिए गए हों या फिर शरद पवार। हर कोई कोशिश कर रहा है कि जो बागी विधायक आज असम के गुवाहाटी में है वो महाराष्ट्र आए और उसके बाद फ्लोर टेस्ट हो, उसके बाद हम देखेंगे कि किसकी सरकार महाराष्ट्र में रहती है। एक तरफ आदित्य ठाकरे की तरफ से तमाम ये बातें की गई हैं और इसी के साथ आदित्य ठाकरे ने कहा है कि उन्हें इस्तीफा देकर चुनाव लड़ना चाहिए था। फ्लोर टेस्ट तब होगा तब हम सामने बैठेंगे, मेरी आंखों में देखेंगे और बताएंगे कि हमने क्या गलत किया है। एमवीए सरकार के जल्द गिरने की चर्चाओं पर शिवसेना नेता ने कहा कि हमें जीत पर पूरा भरोसा है, लोगों का प्यार हम सभी के साथ है, विश्वासघात करने वाले दगाबाज कभी भी जीत नहीं सकते, जो भागते हैं वो जीतते नहीं हैं, जो भागते नहीं हैं वो जीतते नहीं हैं। इन बातों का जिक्र किया गया है आदित्य ठाकरे की तरफ से, जहां हर बार अपनी एमवीए सरकार को मजबूत दिखाने की कोशिश की जा रही है तमाम बड़े नेताओं की तरफ से। तो वहीं इसी बीच हम आपको ये भी बता दें कि जहां एक तरफ BJP के बड़े दावे, एकनाथ शिंदे की राज्यपाल से होने वाली मुलाकात, और वहीं दूसरी तरफ वो विधायक जो अभी शिवसेना से एक के बाद एक छूटते जा रहे हैं।
जिनका दायरा जो है वो बढ़ता जा रहा है और शिवसेना के ज्यादातर जो विधायक हैं आज वो एकनाथ शिंदे के साथ हैं और एकनाथ शिंदे कह चुके हैं कि वो एमवीए सरकार में वापसी नहीं करने वाले हैं। और इसी के साथ जो लगातार मीटिंगें दिखाई दे रही हैं और जो बयानबाजी दोनों पक्षों में लगातार हो रही है, वहीं BJP को लेकर लोगों का भी कहना है कि bharatiya janata party को जल्द से जल्द महाराष्ट्र में अपनी सरकार बना लेनी चाहिए। तो वहीं BJP का भी यही बयान सामने आया है। इस पूरे महाविकास अघाड़ी सरकार यानी कि शिवसेना और महाराष्ट्र की राजनीति में जो उथल-पुथल चल रही है, इससे BJP ने अपने आप को किनारे करके रखा है। जहां एक तरफ जब तमाम नेताओं से और महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis से इन तमाम मुद्दों को लेकर पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ये शिवसेना का आपसी मुद्दा है, आपसी मसला है, वो आपस में देखें एकनाथ शिंदे और uddhav thackeray, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। क्योंकि जिस तरीके से चीजें अभी हम महाराष्ट्र में देख रहे हैं, एक तरफ ये महाविकास अघाड़ी सरकार के लिए बड़ा संकट है तो वहीं दूसरी तरफ ये संकट है शिवसेना के लिए, क्योंकि इस संकट में सबसे ज्यादा बागी अगर कोई हुआ है तो वो हुए हैं शिवसेना के विधायक और वो ही आज अलग-अलग पार्टी बनाने से लेकर कर रहे हैं फ्लोर टेस्ट की मांग। अब देखना अहम ये होगा कि अगर महाराष्ट्र में फ्लोर टेस्ट होता है तो किसकी बनती है सरकार और कौन जाता है विपक्ष की भूमिका में। खैर, इस टॉपिक पर आपको क्या कहना है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।